तो ये तीन तरह के दोस्त दशमलव होते हैं। एक होते हैं जो खत्म हो जाते हैं, इसको बोलते हैं Terminating decimal, और एक बार बार नहीं आता, इसको बोलते हैं इररेशनल नंबर, क्योंकि इसको आप, चलिए पहला क्वेश्चन आपके लिए कहता है कौन सा फ्रैक्शन इनमें से Terminating decimal है। चलते चलिए R R B S I में आया, आरपीएफ में कौन सा Terminating है, तो जल्दी से चेक करेंगे इसको सॉल्व करके। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल techsingh123.com में। मैं आपका दोस्त सौरभ आपके लिए लेके आया हूं आज recurring decimals का फोर्थ पार्ट, जिसके अंदर हम देखेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट टाइप, सांत दशमलव और असांत दशमलव, यानी कि Terminating decimal और Non Terminating decimal, जिसको आप recurring decimal भी बोलते हो, उन सब की बात करेंगे। कैसे कैसे questions वहां से आते हैं, क्या क्या टाइप्स बनती है, उन सब की बात करेंगे। तो वीडियो एंड तक देखना, क्योंकि सारे previous year question आपको इसी वीडियो में मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं फिर आज का धमाकेदार सेशन। तो दोस्तों इससे पहले तीन वीडियो आ चुकी हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जरूर जाके देख लीजिएगा। ये फोर्थ पार्ट रहेगा। अगर आप railway, NTPC, RRB group D, RPF, SI, ALP technician, JE या SSC GD की तैयारी कर रहे हो तो हमारे साथ जुड़ सकते हो और अपनी ड्रीम जॉब ले सकते हो। आप जानते हो कि इन सभी एग्जाम्स में हर एक टॉपिक से दो दो questions आते हैं। ऑन एन एवरेज एक क्वेश्चन आता है, मैक्सिमम दो questions आते हैं इन सभी एग्जाम्स में। तो आज हम बात करेंगे Terminating decimals की और Non Terminating decimals की, क्या क्या टाइप्स आते हैं, और ये रिवर्स recurring decimal का एक फॉर्म है। तो चलिए इसको समझते हैं आज के वीडियो में। तो देखिए कॉन्सेप्ट पहले समझ लेते हैं। तो मान लीजिए हमने एक नंबर लिया नाइनटीन बाय फाइव, यहाँ पे एक नंबर लिया नाइनटीन बाय थ्री, और इसके बाद यहाँ पे हमने एक नंबर ले लिया root of let's say two, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, अगर आप डिवाइड करोगे नाइनटीन को फाइव से तो क्या होगा, ये नाइनटीन है, ये फाइव है, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, आपके पास रिमाइंडर आएगा चार, ठीक है, रिमाइंडर चार आएगा। इसके बाद आप decimal लगाओगे और यहाँ एक जीरो लगाओगे तो फाइव एट ज़ा फोर्टी, यानी कि पाँच अठे चालीस, ये आपके पास जीरो जीरो आ गया। इसका मतलब ये एंड हो गया। आप देख रहे हो ये decimal में जरूर आया लेकिन ये यहीं पे खत्म हो गया। तो इस तरह के decimal को क्या बोलते हैं दोस्त, Terminating decimal. क्या बोलते हैं, Terminating, यानी कि ये खत्म हो गया। इसी को क्या बोलते हैं, सांत दशमलव। भाई शांत वो होगा ना जो खत्म हो जाएगा, जिसको सब कुछ मिल जाएगा। तो ये सांत दशमलव है, मतलब ये खत्म हो गया, इसके बाद ये आगे नहीं बढ़ेगा, ठीक है, सांत दशमलव, ठीक है, Terminating decimal. अब सेकंड वाला लेते हैं नाइनटीन बाई थ्री। अब ध्यान से देखोगे, अगर नाइनटीन को थ्री से डिवाइड करोगे तो थ्री सिक्स एटीन, एक रिमाइंडर बचेगा। अब decimal लगाना पड़ेगा, तो यहाँ पे जीरो लग जाएगा क्योंकि decimal लग गया। अब यहाँ पे आएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, यानी कि ये वन आ गया। इसके बाद फिर से आप यहाँ पे लोगे तो यहाँ पे फिर से एक जीरो आएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन। तो आप देख रहे हो ये चलता जा रहा है, फिर जीरो आएगा और यहाँ पे फिर इसको क्या बोलते हैं, सिक्स पॉइंट थ्री बार। ये हम पढ़ चुके हैं प्रीवियस वीडियोस में कि बार का मतलब होता है रेपिटेशन ऑफ अ नंबर, कोई नंबर रिपीट करे उसके लिए बार आता है। इसको बोलते हैं दोस्त recurring decimal. क्या बोलते हैं, recurring decimal. Recurring मतलब जैसे अकाउंट होता है ना बैंक में, री अकरिंग अकाउंट, इसको रिकरिंग अकाउंट बोलते हैं। उसमें आप पैसा कभी भी डाल सकते हो, कभी भी निकाल सकते हो।
तो ऐसे ही जो नंबर रिपीट करे उसको क्या बोलते हैं, recurring decimal, ठीक है। तो इसको हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं डिटेल में, recurring decimal, ठीक है। और इसी को हिंदी में क्या कहते हैं दोस्त? अब क्योंकि ये सेटिस्फाई नहीं हुआ ना, क्योंकि ये चल ही रहा है, अभी तक इसका आंसर आया नहीं है, ठीक है, तो इसको बोलते हैं अशांत, अशांत, ठीक है। और रेकरिंग का मतलब होता है आवर्ती, आवर्ती, ठीक है, अशांत आवर्ती। अशांत का मतलब होता है Non Terminating, क्या? Non Terminating. ध्यान से समझेंगे, देखिए Non Terminating है लेकिन रेकरिंग है, तो इसको बोलते हैं Non Terminating recurring decimal, ठीक है। I hope आपको बात समझ आई। देखो ये है terminating decimal, मतलब ये अब शांत है और ये रिपीट नहीं कर रहा, ठीक है। तो ये Terminating है और यहीं पे खत्म हो गया, तो ये तो सेटिस्फाई हो गया, लेकिन ये Terminating नहीं है, ये खत्म नहीं हो पाया, इसी करके रिपीट कर गया, तो रेकरिंग। तो ये होता है सेकंड टाइप आपका decimal. अब तीसरे टाइप की बात करते हैं। रूट टू की वैल्यू अगर आप जानते हो तो ये होती है आपकी 1.414 और एक्चुअली में बहुत बड़ी वैल्यू होती है। अब ये क्या होता है, इसको बोलते हैं आप इररेशनल नंबर। क्यों? क्योंकि देखो ये भी खत्म नहीं हो रहा, पहली बात ये खत्म नहीं हो रहा, तो इसको क्या बोलोगे, Non Terminating. और Non Terminating को क्या बोलते हैं हिंदी में दोस्त, अशांत दशमलव। तो ये खत्म नहीं हुआ क्योंकि ये वैल्यू जो हम यूज करते हैं ना 1.41, ये आपकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू होती है, एक्चुअल वैल्यू बहुत बड़ी होती है, उसको हम याद भी नहीं कर सकते, और उसमें कोई रेपिटेशन नहीं होता, मतलब ये ऐसा नहीं है कि ये फोर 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 आता रहेगा, तो ये रेपिटेशन नहीं होता, इसमें अलग अलग नंबर्स आते रहते हैं, कोई भी नंबर आ जाएगा इसके बाद सीक्वेंस के हिसाब से, तो कोई भी नंबर आ जाएगा, कोई पैटर्न रिपीट नहीं करता, इसीलिए दोस्त इसको बोलते हैं Non Terminating और नॉन recurring decimal. और इसी फॉर्म के जो इस तरह के नंबर होते हैं इनको कहते हैं इररेशनल नंबर। इररेशनल, इररेशनल को क्या बोलते हैं, अपरिमेय, अपरिमेय, ठीक है। और Non Terminating क्या हो गए, तो जैसा मैंने कहा इसको बोलते हैं अशांत, ठीक है। और नॉन रेकरिंग हो गए तो इसको बोलते हैं अनावर्ती, ठीक है, अनावर्ती आपके दशमलव, अनावर्ती, अशांत, अनावर्ती दशमलव, ठीक है जी। तो ये तीन तरह के दोस्त दशमलव होते हैं। एक होते हैं जो खत्म हो जाते हैं, इसको बोलते हैं terminating decimal, ठीक है, शांत दशमलव, ठीक है। दूसरे होते हैं जो खत्म नहीं होते लेकिन रिपीट होते हैं, उनको बोलते हैं रेकरिंग, यानी कि अब वो भी खत्म नहीं होते तो Non Terminating, यानी अशांत तो वो भी है लेकिन ये शांत है। ये दोनों टाइप के अशांत है, लेकिन इसमें से एक तो बार बार आता है तो उसको बोलते हैं रेकरिंग, यानी कि आवर्ती, और एक बार बार नहीं आता इसको बोलते हैं इररेशनल नंबर, क्योंकि इसको आप जैसे आप जानते हैं ना 6.3 बार को अगर हमें कन्वर्ट करना हो तो हम कैसे कन्वर्ट करते हैं, six plus point three bar, और पॉइंट थ्री बार का मतलब होता है six plus three by nine. इसको हम ऐसे कन्वर्ट कर ले, कर लेते हैं और ये फ्रैक्शन बन जाता है। लेकिन इसको आप कन्वर्ट नहीं कर सकते भाई फ्रैक्शन में, तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, इररैशनल नंबर, यानी कि अपरिमेय संख्याएँ। इररैशनल, जिसका लॉजिक ही नहीं है कुछ, तो इसका लॉजिक नहीं है। देखो ना तो कोई रिपीट हो रहा है और ना ही कोई यहाँ पे एंड हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपके पास क्या हो रहा है, यहाँ पे आपके पास रिपीट हो रहा है, लेकिन इसका एंड है, इसको हम फ्रैक्शन में सॉल्व कर सकते हैं। जैसे इसका आंसर हो जाएगा 54 plus three fifty seven by nine. Further solve कर लेंगे तो नाइनटीन बाई थ्री, लेकिन इसको आप फ्रैक्शन में सॉल्व नहीं कर सकते मेरे दोस्त, इसीलिए इसको बोलते हैं आप अशांत अनावर्ती दशमलव, ठीक है। और इसको इररैशनल। और ये वाले क्या होते हैं, ये रैशनल होते हैं। ये क्या होते हैं, रैशनल होते हैं दोनों, ये भी और ये भी, क्योंकि इसको आप इस फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो। यही तो हमने स्टार्ट किया था नाइनटीन बाई थ्री, ठीक है। तो ये रैशनल होते हैं, मतलब ये परिमेय संख्याएँ हमारी होती हैं। तो दोस्तों ये तीन तरह के decimal होते हैं, ठीक है। अब आगे बात करते हैं, अब हम चलते हैं जरा क्वेश्चन पे। आप ये समझ गए हो कि क्या-क्या टाइप होते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन आपके लिए कहता है कौन सा फ्रैक्शन इनमें से Terminating decimal है। अब आपने ध्यान ये रखना है कि जब भी Terminating decimal होगा उसके लिए क्या-क्या चाहिए हमें, एक दो चाहिए, एक पांच चाहिए, या इनमें से कोई एक चाहिए। जरा एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे सबसे पहले हम इसको कैंसिल कर लेंगे तो ये बन जाएगा सिक्स वन जा और सिक्स टू जा, तो ये बन जाएगा दोस्त वन बाय ट्वेंटी फोर। आपने तोड़ना सीखना है। ट्वेंटी फोर को कैसे तोड़ते हो, इसको लिखते हो एट इंटू थ्री, एट होता है टू की पावर क्यूब होता है ना एट, ऐसे करके टू। जब इसको तोड़ोगे तो क्या आएगा, दो चौका आठ और दो दूनी चार और दो एकम दो, यानी कि दो दो दो, इसका मतलब टू का क्यूब हो गया और ये एट हो गया और इधर क्या बचा थ्री। तो देखो ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है, अगर किसी, अगर किसी फ्रैक्शन को सॉल्व करने में दो या पांच के अलावा कुछ और आता है तो ये हमेशा क्या रहेगा, रेकरिंग रहेगा। क्या रहेगा, रेकरिंग रहेगा, यानी कि आवर्ती रहेगा। आवर्ती का मतलब आप देख सकते हो यहाँ पे वो शांत दशमलव नहीं रहेगा, अशांत रहेगा, क्योंकि यहाँ पे थ्री की वजह से क्या होगा, वो बार में चला जाएगा, इसको रेकरिंग बोलेंगे, ठीक है। तो ये जो आंसर है ये ऑप्शन हमारा सही नहीं है, क्योंकि ये तो आपका आवर्ती हो गया, रेकरिंग हो गया decimal. क्यों, क्यों आ, क्यों आया आवर्ती, क्योंकि इसमें तीन आया है, ठीक है। ऐसे ही अगला चेक कर लेंगे, twelve by one forty four, ठीक है, ट्वेल्व बाय वन फोर्टी फोर, तो ये हो गया वन बाय ट्वेल्व। अब वन बाय ट्वेल्व क्या होता है, ट्वेल्व क्या होता है, ट्वेल्व होता है आपका थ्री इंटू फोर, फोर होता है दो का स्क्वायर इंटू थ्री, इसमें भी फिर तीन आ गया, दो तो था लेकिन तीन भी आ गया, यानी कि ये भी क्या है, recurring decimal है, अशांत दशमलव है, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा, ये भी नहीं है। इसको सॉल्व करेंगे Three by one forty four, three one ज़ा और थ्री फोर ज़ा और थ्री एट ज़ा, तो वन बाय फोर्टी एट। ध्यान से देखेंगे फोर्टी एट को क्या लिख सकते हो, सिक्सटीन इंटू तीन, सिक्सटीन के अंदर दो की पावर चार आता है और ये तीन, यहाँ फिर तीन आ गया। मैंने आपको क्या कहा, अगर आपको शांत ढूंढना है तो उसके लिए क्या होना चाहिए, दो या पांच होना चाहिए या उनमें से कोई एक होना चाहिए। कोई और नंबर है तो वो हमेशा अशांत ही रहेगा दोस्त। तो यहाँ पे आप देखो थ्री आ गया, तो ये भी आपका आंसर नहीं हो सकता। लास्ट ऑप्शन चेक करते हैं, nine by one forty four cancel करते हैं, नाइन वन ज़ा नाइन वन ज़ा और नाइन सिक्सटीन ज़ा, तो वन बाय सिक्सटीन ये क्या है, तो भाई ये है आपका टू की पावर फोर। अब देखो सिर्फ टू आ रहा है, क्या आ रहा है, सिर्फ टू आ रहा है, इसीलिए ये जो होगा ये आपका शांत दशमलव होगा, Terminating decimal होगा, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्त ऑप्शन डी। तो ये चेक करना है आपने, दो या पांच या दो या पांच में से कोई एक, कोई और नंबर प्रेजेंट है तो कभी भी आपका शांत दशमलव नहीं होगा, अशांत होगा। और प्रैक्टिस करते हैं, Terminating decimal बताना है। यहाँ पे देखिए सबसे पहले इसको सॉल्व करते हैं, थ्री फोर जा थ्री फिफ्टीन जा। अब देखो फोर बाई फिफ्टीन, आपने हमेशा हर चेक करना है, आपने हमेशा डिनोमिनेटर चेक करना है, ऊपर वाले को चेक करने की जरूरत नहीं है। तो ये क्या बन जाएगा, तीन इंटू पांच, तो यहाँ पे तीन है, पांच तो है लेकिन तीन है, तो ये आपका कभी भी Terminating decimal नहीं होगा, ये आपका हमेशा अशांत रहेगा क्योंकि इसमें नीचे तीन है, तो ये आंसर नहीं होगा। Three by forty five, three by forty five होगा वन बाई फिफ्टीन। अब फिफ्टीन क्या है, फिर से आपका नीचे क्या है, तीन है, तो ये भी नहीं हो सकता। सिक्स बाई फोर्टी फाइव, तो ये बन जाएगा थ्री टू ज़ा, तो ये फिर से देखो टू बाई फिफ्टीन, फिफ्टीन नीचे आ गया यानी कि तीन और पाँच आ गया, तो पाँच के अलावा तीन भी है तो ये भी नहीं हो सकता। नाइन बाई फोर्टी फाइव ये है वन बाई फाइव, क्या है one by five, nine by forty five को काट सकते हो ना, नाइन वन ज़ा नाइन फाइव ज़ा। अब नीचे क्या है सिर्फ फाइव, तो यही क्या होगा, Terminating decimal होगा मेरे दोस्त। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। चलते चलिए R R B S I में आया, आरपीएफ में कौन सा Terminating है, तो जल्दी से चेक करेंगे इसको सॉल्व करके। One by one zero four, देखो वन जीरो फोर बनता है आपका थर्टीन और एट से, तो यहाँ पे दो के अलावा थर्टीन है तो ये Terminating कभी नहीं होगा। नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स होता है सोलह इंटू छः, सोलह में तो दो की पावर चार आ गया, यहाँ आ गया दो इंटू तीन, तो ये तीन आ गया, इसलिए ये भी आपका Terminating नहीं होगा। One by twenty four, twenty four होता है आठ इंटू तीन, तो यहाँ फिर तीन आ गया, ये भी नहीं हो सकता। थर्टी टू आप जानते हो थर्टी टू क्या होता है, वन अपॉइंट टू की पावर फाइव, तो यहाँ पे सिर्फ टू आ रहा है, क्या आ रहा है, सिर्फ टू आ रहा है, इसी करके यही आंसर होगा। मैंने आपको क्या कहा, Terminating के लिए दो आए या पांच आए या फिर दो और पांच में से कोई एक आए, कोई और संख्या ना आए तो वो क्या होगा, हमेशा शांत दशमलव हो जाएगा। तो आंसर होगा ऑप्शन ए। तो चलिए नेक्स्ट है आपका कौन सा Terminating decimal है ये बताना है। तो यहाँ पे देखिए फोर्टी थ्री है, ये सिक्सटी वन है और ये सैंतालीस है, तो ये कटेंगे नहीं इससे, यानी कि हमें सिर्फ नीचे वालों को चेक करना है। तो देखो यहाँ पे एक सौ चालीस में आता है बीस और सात, तो ये सात की वजह से ये नहीं होगा क्योंकि दो और पाँच के अलावा कुछ और भी आ जाएगा, इसमें तो पाँच और चार है, चार क्या होता है दो का स्क्वायर, लेकिन सात की वजह से कभी भी Terminating नहीं होगा, तो ये आंसर नहीं होगा। एक सौ दस को देखो, एक सौ दस होता है पचपन का डबल, पचपन में ग्यारह आता है। अब चाहे कुछ भी आए, दो और पाँच के अलावा कुछ और आ रहा है तो वो Terminating कभी नहीं होगा। ऐसे ही फोर्टी सेवन, वन फिफ्टी को देखो, नीचे वाले को कटेगा तो है नहीं ये फोर्टी सेवन से, तो ये आ गया पच्चीस इंटू छः। पच्चीस क्या होता है, अगर आप ऐसे नहीं कर पा रहे हैं ना तो ऐसे कर लिया करो, जैसे वन फिफ्टी लिखा फिर इसको सॉल्व किया, फाइव थ्री का फिफ्टी, फाइव सिक्स का थर्टी, तो आप ऐसे कर सकते हो, ऐसे देख सकते हो, इसमें पाँच आ रहा है, दो आ रहा है, तीन आ रहा है, ठीक है। अब जैसे मुझे टेबल याद है तो मैं जल्दी कर रहा हूँ, आप ऐसे ब्रेक कर सकते हो। ये हो गया पाँच का स्क्वायर और छः, तो देखो छः आ रहा है, छः के अंदर तीन आएगा तो ये भी नहीं होगा, यानी कि ये तीनों आंसर नहीं होंगे। कौन सा बचा, ये वाला। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, fifty seven by one twenty, अब ये कट जाएगा थ्री से, तो थ्री नाइनटीन ज़ा और थ्री फोर्टी ज़ा, तो देखो अब हम आगे कटेगा नहीं तो फोर्टी को देख लेंगे। भाई फोर्टी तो होता है आपका फाइव इंटू एट, और एट के अंदर सिर्फ दो ही आता है और पाँच तो खुद ही पाँच है, तो ये वाला आप देख रहे हो दो और पाँच आ रहा है, इसका मतलब यही आपका क्या होगा, Terminating decimal हो जाएगा मेरे दोस्त। चलो आगे, कौन सा Terminating होगा, अब इसका आंसर आप बताओ खुद से, ठीक है, सॉल्व करके कमेंट्स के अंदर जरूर देना ताकि मुझे पता चले आप वीडियो देख रहे हो। इसके बाद recurring decimal, अब क्या पूछा है, recurring decimal, यानी कि अब हमें रिपीट वाला बताना है, ठीक है, और जो आवर्ती दशमलव है वो बताना है। तो ये देखो ट्वेंटी फोर बाय सिक्सटी, इसको सॉल्व करोगे तो ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेल्व फाइव ज़ा, तो नीचे क्या आ रहा है टू बाय फाइव। अब अब सिर्फ नीचे क्या आ रहा है, फाइव आ रहा है, तो ये Terminating हो जाएगा, ये आंसर नहीं होगा क्योंकि इस बार रिकरिंग पूछा है। इसके बाद ये देखो ट्वेंटी फोर बाय थर्टी, तो ये होगा सिक्स फोर ज़ा सिक्स फाइव ज़ा, नीचे सिर्फ फाइव आ रहा है तो ये भी Terminating हो जाएगा, ये भी आंसर नहीं होगा। Twenty four by one twenty one by five, भाई नीचे सिर्फ फाइव आ रहा है तो ये भी Terminating होगा, ये भी। तो एक ही ऑप्शन बचा जो कि बचा twenty four by ninety. Check कर लेते हैं, twenty four by ninety solve कर लेंगे, थ्री एट ज़ा और थ्री थर्टी ज़ा, फिर टू फोर ज़ा और ये फिफ्टीन। तो देखो नीचे आ रहा है फिफ्टीन, और फिफ्टीन क्या होता है, फिफ्टीन के अंदर थ्री होता है, इसी करके आंसर आपका ये वाला जो ये सेकेंड वाला है ये आपका क्या होगा, आपका Non Terminating होगा, या फिर इसको रिकरिंग बोल सकते हो। तो इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। इसके बाद कहता है कौन सा decimal है और इसकी वैल्यू ध्यान से पढ़ेंगे, कहता है इसकी value will not be obtained as a terminating decimal, मतलब ये भी आपको रिकरिंग बताना है, ठीक है। तो चेक कर लेते हैं, अब बड़े नंबर से ध्यान से करेंगे, पहले इसको छोटा कर लेंगे, थ्री नाइन ज़ा और थ्री एक सौ सोलह ज़ा, तो वन सिक्सटी में क्या आता है, वन सिक्सटी में आता है फोर्टी इंटू फोर है ना, और फोर्टी में आता है five into eight into four. तो देखो फोर में टू आता है, एट में भी टू आता है, यानी कि ये Terminating होगा, ये आंसर नहीं हो सकता। अब नेक्स्ट चेक करेंगे, Twenty one by six forty, तो क्या ये कट रहा है किसी से? नहीं, ये कटेगा नहीं। तो सिक्स फोर्टी के अंदर देखो sixty four into ten, sixty four के अंदर तो टू होते हैं, टू की पावर सिक्स होता है, टेन के अंदर टू और फाइव होते हैं, तो इस पूरे डिनोमिनेटर में दो और पाँच ही है, तो ये भी Terminating होगा, ये भी आंसर नहीं होगा। तीसरा चेक करेंगे, eighty one by four fifty, solve करेंगे, नाइन नाइन ज़ा नाइन फाइव ज़ा, तो नौ बटे पचास, पचास के अंदर पाँच और दस है, जो कि फिर से पाँच इंटू दो, तो देखिए दो और पाँच आ रहे हैं, तो ये भी Terminating होगा, तो ये तीनों में से कोई भी आंसर नहीं हो सकता। कौन सा ऑप्शन बचा? लास्ट बचा, तो वही आंसर हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये कट जाएगा चौबीस बटे पैंतालीस। पैंतालीस क्या होता है? पैंतालीस के अंदर नौ आता है और नौ होता है तीन का स्क्वायर, तो तीन की वजह से पाँच तो आ रहा है, लेकिन तीन की वजह से ये वाला क्या आपका recurring decimal हो जाएगा। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट रिवर्स हो गया, सेवन बाई इलेवन को decimal फॉर्म में लिखिए। तो अब ये ऑप्शन से चेक करना पड़ेगा कि कौन से में आ रहा है। देखो अगर इसको सॉल्व करोगे, आपको पता है इलेवन, इलेवन दो डिजिट का नंबर है, तो नीचे तीन बार नाइन आएगा, इसमें अगर पहले को चेक करोगे तो six two three by triple nine आएगा। अब कहीं से भी ये सॉल्व करके ग्यारह नहीं बन पाएगा क्योंकि ये तीन डिजिट्स हैं, तो इवन आप चेक कर लो ये तीन से कटेगा भी नहीं, तो ये आंसर नहीं हो सकता, तो ये भी नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर भी आपका six thirty three by triple nine आएगा। अगर ये तीन से कट भी जाए, जैसे ये कट रहा है देखो दो सौ ग्यारह, तो यहाँ पे आएगा आपका तीन सौ तैंतीस। और अगर फर्दर ये कट भी जाता, जैसे कट नहीं रहा, अगर कट भी जाता तो यहाँ पे एक सौ ग्यारह आता ना, ग्यारह तो कभी भी नहीं आ सकता, तो इसलिए ये भी आंसर नहीं होगा। थर्ड चेक करेंगे, पॉइंट सिक्स थ्री बार आप अच्छी तरह से जानते हो ये डबल डिजिट है, और यहाँ पे आएगा नाइन्टी नाइन, तो देखो थ्री थ्री से कट जाएगा, थ्री ट्वेंटी वन जा और थ्री थर्टी थ्री जा, फिर थ्री सेवन जा और थ्री इलेवन जा, तो यहाँ पे इलेवन आ सकता है, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। तो देखो ये रिवर्स पूछा है, रिवर्स पूछा है, डिफरेंट क्वेश्चन है। अब देखो एक और फिर से वन बाय फोर फिफ्टी को recurring decimal बताना है किसके बराबर होगा। तो ये आपका बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे फोर फिफ्टी और ये वन, तो आपको बेसिकली ये वन को डिवाइड करके बताना है चार सौ पचास से क्या आएगा। तो ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, सिर्फ decimal का कॉन्सेप्ट आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो डिवाइड करेंगे इसको, तो देखो सबसे पहले जाएगा नहीं, decimal के बाद जीरो आएगा, फिर नहीं जाएगा एक और जीरो, अभी भी नहीं जाएगा तो एक और जीरो, देखो decimal के लिए एक जीरो आया, फिर एक जीरो और आया, अब एक और जीरो आएगा, अब जाएगा तो फोर्टी फाइव टू नाइन्टी होता है, और इसके बाद ये फिर से हंड्रेड बच जाएगा, और फिर अब आप जीरो ले सकते हो, तो ये आएगा आपके पास ज़ीरो पॉइंट टू टू टू, तो ये ऐसे ही चलता रहेगा, नौ सौ से जाएगा तो ये, तो अब देखो कौन सा आंसर आ रहा है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो टू, तो decimal के तीन डिजिट के बाद में आपका आंसर आएगा, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फिर से बताइए कौन सा recurring decimal देता है। recurring decimal यहाँ पे देखिए twenty seven by sixty nine three ज़ा नाइन ट्वेंटी ज़ा, ट्वेंटी के अंदर क्या है, ट्वेंटी के अंदर है पाँच और चार, तो चार के अंदर दो है, तो ये तो Terminating होगा, ये आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट देखेंगे twenty seven by seventy two, nine three ज़ा नाइन एट ज़ा, एट के अंदर सिर्फ दो की पावर तीन होता है, तो ये भी Terminating होगा, तो ये भी आंसर नहीं होगा। Twenty seven by forty eight, थ्री नाइन जा और थ्री सिक्सटीन जा, सिक्सटीन के अंदर सिर्फ दो की पावर चार होता है, तो ये भी Terminating होगा, ये भी आंसर नहीं होगा। ऐसे ही नेक्स्ट देखें twenty seven by eighty four, eighty four और ये है ट्वेंटी सेवन, कैंसिल करेंगे तो थ्री नाइन जा और इधर थ्री ट्वेंटी एट जा, तो ट्वेंटी एट के अंदर क्या होता है, सात और चार आता है, तो सात की वजह से ये हमेशा recurring decimal रहेगा, ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा Terminating है, आ, फिर से निकाल सकते हो, थ्री बाय थर्टी सिक्स इसमें आएगा आपका एक बटे बारह, तो ये बारह में आएगा तीन, तीन इंटू चार, इसकी वजह से Terminating नहीं होगा। बारह बटे छत्तीस एक बटे तीन होगा, ये तीन आ गया, इसकी वजह से नहीं होगा। नौ बटे छत्तीस देखो एक बटे चार होता है और चार के अंदर सिर्फ दो का स्क्वायर आता है, तो यही करेक्ट आंसर हो जाएगा, which is going to be option C. तो बस आपने ये देखना है कि दो आए या पांच आए या उनमें से कोई एक आ जाए, उसके अलावा कुछ है तो क्या होगा, आपका Non Terminating हो जाएगा। ध्यान से कहता है इनमें से कौन सा रेकरिंग नहीं है, ध्यान से कौन सा रेकरिंग नहीं है, उसका मतलब Terminating पूछ रहा है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे इसको सॉल्व करो, वन बाई सेवन, तो सेवन की वजह से ये क्या होगा, हमेशा रेकरिंग रहेगा, ये आंसर नहीं है। सिक्स बाय फिफ्टी सिक्स इसको लिख सकते हो तीन बटे अट्ठाईस, अब इसमें फिर से सात है और चार है, तो सात की वजह से ये भी रेकरिंग रहेगा, ये भी आंसर नहीं है। चार बटे छप्पन इसको लिख सकते हो एक बटे चौदह, अब इस चौदह के अंदर सात इंटू दो है, सात की वजह से ये decimal हमेशा, ये फ्रैक्शन हमेशा recurring decimal रहेगा, तो ये भी आंसर नहीं होगा। आखिरी देखिए सेवन बटे छप्पन, इसको लिख सकते हो सतो अठे छप्पन, यानी कि सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, वन बाय एट, भाई एट में तो सिर्फ दो की पावर तीन आती है, इसलिए ये दो की वजह से ये क्या होगा, Terminating decimal हो जाएगा। लैंग्वेज ध्यान से पढ़ लेना, तभी मैं ये क्वेश्चन ले रहा हूँ, will not लिखा हुआ है। अब terminating decimal रेंज बोला तो इसका आपने कंफ्यूजन है ना, वो वही कह रहा है Terminating कौन सा है, ठीक है। तो वन बाय सिक्स, इसके अंदर थ्री आ रहा है, Terminating नहीं होगा। सेवनटीन बाय ट्वेंटी फाइव, देखो ट्वेंटी फाइव के अंदर पांच का स्क्वायर आ रहा है, पांच की वजह से ये क्या होगा आपका Terminating decimal हो जाएगा। यहाँ तीन आ रहा है ये होगा नहीं, ग्यारह आ रहा है ये भी नहीं होगा, तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा आपका, ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। देखो कितना फास्ट कर रहे हैं अब आप। कहता है कौन सा recurring decimal है, जल्दी जल्दी करेंगे अब। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आ रहा है थर्टी, थर्टी आ रहा है, लेकिन इसको हम पहले सॉल्व करते हैं, तो थ्री सेवन जा थ्री टेन जा, तो नीचे क्या आ गया टेन। अब टेन तो हमेशा ही टू और फाइव से बनता है, तो ये तो रेकरिंग कभी भी नहीं होगा। ट्वेंटी वन बाय वन ट्वेंटी, देखो twenty one by one twenty, three seven जा और थ्री फोर्टी जा, तो यहाँ पे क्या आता है, ये बनता है आठ और पाँच से आठ बनता है दो की पावर तीन और पाँच से, यानी ये भी हमेशा क्या रहेगा आपका Terminating रहेगा, तो ये भी आंसर नहीं है, ये भी नहीं है। आगे चलो, ट्वेंटी वन बाई सिक्सटी आपका ये बन जाएगा थ्री सेवन जा और थ्री ट्वेंटी जा, भाई ट्वेंटी तो पाँच और चार से बनता है और चार बनता है दो से, तो इसका मतलब ये भी Terminating रहेगा, यानी कि एक ही ऑप्शन बचा जो कि ऑप्शन फोर होना चाहिए। कैंसिल करो, थ्री सेवन जा और थ्री थर्टी जा, तो देखो थर्टी के अंदर आ रहा है तीन और दस, तो ये तीन की वजह से ये हमेशा क्या रहेगा, recurring decimal रहेगा मेरे दोस्तों। आंसर होगा ऑप्शन डी। सारे एग्जाम के क्वेश्चन ले रहे हैं, कौन सा, ध्यान से पढ़ो, ध्यान से, will not result in, गलती मत कर देना, कौन सा will not result in recurring, यानी कि आपको Terminating ढूंढना है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे आएगा वन बाय थ्री, तो ये थ्री की वजह से हमेशा क्या रहेगा, रिकरिंग रहेगा। यहाँ पे देखो फोर्टीन बाय थर्टी को लिखोगे आप सेवन बाय फिफ्टीन, तो यहाँ पे पंद्रह के अंदर तीन होता है ना, तो ये भी हमेशा रिकरिंग रहेगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। आठ बटे तीस को लिख सकते हो चार बटे पंद्रह, फिर पंद्रह आ गया, पंद्रह में तीन होता है, तो ये भी हमेशा रिकरिंग रहेगा, यानी एक ही ऑप्शन बचा जो कि होगा ऑप्शन बी। सॉल्व करके देख लो, तीन से काटोगे तो तीन चौके बारह और तीन ढाई तीस, ये हो गया आपके पास दो बटे पांच, तो दो बटे पांच नीचे सिर्फ पांच है, तो ये हमेशा क्या रहेगा आपका Terminating रहेगा। RRB पैरामेडिकल में भी पूछ लिया, ठीक है। इसके बाद ध्यान से लैंग्वेज पढ़ोगे, देखो कहता है कौन सा फ्रैक्शन decimal में लिखा जाए जो कभी खत्म ना हो, तो आपको जानकारी होनी चाहिए कौन सा खत्म नहीं होता भाई, कौन सा खत्म नहीं होता, Non Terminating खत्म नहीं होता, यानी कि वो रिकरिंग की बात कर रहा है, यानी कि अशांत, अशांत की बात कर रहा है, अशांत भिन्न की बात कर रहा है, ठीक है। तो आपको क्या ढूंढना है इसमें, जो recurring decimal है वो ढूंढना है, तो इसको सॉल्व कर लो। एटी वन बाय फिफ्टी ये तीन से कट जाएगा, एटी वन, तो ये बन जाएगा आपका थ्री ट्वेंटी सेवन जा और तीन पंजे पंद्रह, तो सत्ताईस बटे पचास। अब देखो यहाँ पे पाँच और दस आता है और दस और पाँच ये, ये भी आपका दो और पाँच से बनता है, यानी कि ये तो Terminating रहेगा, तो ये आंसर नहीं होगा। हमें रिकरिंग चाहिए, हमें अशांत चाहिए, आवर्ती वाला, ठीक है। इसके बाद इसको सॉल्व करो, जैसे ही आप सेकंड ऑप्शन में आए तो यहाँ पे आपने देखा आठ बटे पंद्रह, ये पंद्रह में आ रहा है तीन और पाँच, क्या आ रहा है तीन और पाँच, तो ये हमेशा क्या रहेगा, तीन की वजह से हमेशा अशांत आवर्ती रहेगा। तो ये हो जाएगा आपका answer which is going to be option B. बाकी चेक कर सकते हो, पाँच बटे सोलह आ जाएगा, तीन पंजे पंद्रह और सोलह तीन अड़तालीस, तो सोलह हमेशा दो से बनता है, यानी कि ये हमेशा Terminating रहेगा, आंसर नहीं होगा। Twenty one by six hundred कर लो इसको, twenty one by six hundred, three seven जा और थ्री, तो सात बटे दो सौ, दो सौ में हमेशा दो आएगा और सौ आएगा, तो ये तो हमेशा Terminating रहेगा क्योंकि इसके अंदर पाँच और दो रहेंगे, ठीक है। पाँच का स्क्वायर पच्चीस और दो का स्क्वायर चार, तो ये भी हमेशा Terminating रहेगा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो ये था आज का सेशन दोस्तों। अब मैं आपको लेके चलता हूँ। तो दोस्तों ये है हमारी वेबसाइट जिसपे मैं आपको लेके आया हूँ, जिसका नाम है techsingh123.com। इसको डालेंगे तो आपको इस तरह से हमारी वेबसाइट मिल जाएगी, जहाँ पे आपको सारी जॉब की नोटिफिकेशंस आ जाती हैं। यहाँ देखिए SSC जॉब्स, इसके बाद में railway jobs, bank jobs, army jobs, ये सब आपको जॉब्स मिल जाएंगी। नीचे थोड़ा जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे लेटेस्ट सरकारी जॉब, एडमिट कार्ड और ये स्टडी मटेरियल, यहाँ पे आपको स्टडी मटेरियल मिल जाएगा सारा। और यहाँ देखिए ये टीचिंग जॉब्स और ये आंगनवाड़ी भर्ती। नीचे बार नीचे जाएंगे तो जॉब्स बाय स्टेट और जॉब्स बाय कैटेगरी, ये सब आपको मिल जाएंगी, ठीक है।
तो अगर सरकारी नौकरी की नोटिफिकेशन देख रहे हो तो आप जानते हो कि हमारा चैनल बेस्ट है इंडिया का, तो आप ज़रूर फॉलो करो। अच्छा, अब नई चीज़ जिसके लिए मैंने आपको यहाँ पे मैं लेके आया हूँ वो है कि यहाँ पे आप देखिए, अगर आप स्टडी मटेरियल पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक चीज़ मिल जाएगी जिसके जी यहाँ जो लिखा है जहाँ, तो यहाँ पे आपको एक चीज़ मिलेगी। अगर स्टडी मटेरियल में जाएंगे तो देखिए ये, तो आपने इस पर क्लिक कर देना है। क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो ये वेबसाइट जो है इस तरह से अब अपलोड होगी। नया एक पेज होगा, इसमें आपके लिए हम चार चीज़ें लेके आए हैं। कौन कौन सी? Daily news, general knowledge, English preparation और क्विज। कैसे लेके आए हैं वो ज़रा ध्यान से देखो, बहुत इंटरेस्टिंग ये मुझे लगा कॉन्सेप्ट। तो ये देखिए, अगर आप क्लिक करोगे इस पर तो आपको एक बुक फॉर्म में इस तरह से एक बुकलेट मिल जाएगी। अगर आप इस पर क्लिक करोगे ऐसे तो ये आपके लिए पेज खुल जाएगा। तो पहले पेज पे देखिए हमने क्या लिखा है, यहाँ पे लिखे हैं डेली न्यूज़ हेडलाइंस। तो डेली न्यूज़ हेडलाइंस है जो आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही कुछ भी नहीं, सिर्फ एग्जाम्स के लिए। इसके बाद यहाँ देखिए डेली जीके आपके लिए लेके आए स्टैटिक वाली, जो आपकी परमानेंट वाली जीके होती है, हर एग्जाम में आती है, और questions के आंसर के साथ हम लेके आए हैं। तो इसको आप ज़रूर पढ़ें, आपका एग्जाम ज़रूर क्लियर होगा। इसके बाद और डेली बेसिस पे दो मिनट में आप पढ़ सकते हो। इसके बाद आगे चलेंगे तो देखिए यहाँ पे हम आपके लिए इंग्लिश का मटेरियल भी लेके आए हैं। यहाँ पे आप देखो ये इंग्लिश की वोकैब है, जिसके अंदर वोकैबुलरी आपके लिए वर्ड्स, उनके मीनिंग, उसका सिनोनिम, एंटोनिम और उसके यूसेज, तो कैसे एप्लीकेशन में आप यूज कर सकते हो सेंटेंस को, आ, उस वर्ड को सेंटेंस में, वो भी हम आपको यहाँ पे बता रहे हैं देखिए। और इसके बाद मिसस्पेल्ड वर्ड बहुत ज़्यादा आते हैं आपके एग्जाम्स में, इडियम्स फ्रेजेस पे क्वेश्चन आते ही आते हैं इंग्लिश में, क्रॉस वर्ड्स, ठीक है, ये आपके इडियम एंड फ्रेजेस है, ये इंग्लिश का पार्ट है। इसके बाद वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हमेशा आता है, इस पे भी देखिए हमने आपके लिए दो वर्ड्स हम रेगुलर आपको लेके आएंगे, रेगुलर आपके लिए लेके आएंगे। इसके बाद लास्ट देखिए डेली जनरल स्टडीज क्विज है। यहाँ पे आप देखो ये आपके पास जो डेली बायोलॉजी इसकी जो न्यूज़ है आप जी के फॉर्म में आप देख सकते हो और इसके आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो अगर आप इसको भी पढ़ोगे तो आपको डेली बेसिस पे जनरल स्टडीज की नॉलेज मिलती रहेगी। तो दोस्तों ये था आज का सेशन, उम्मीद करता हूँ आपने एंजॉय किया। अगले सेशन में हम बात करेंगे एक नए वीडियो की, तो उसके लिए आपका तो ये सेशन देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।